जितना जितना हम परमात्मा जी का भजन करेंगे, जितना जितना हम परमात्मा जी का चिंतन करेंगे, मनन करेंगे, ध्यान करेंगे, उतनी उतनी गंदगी हमारी कम होती जाएगी और उतना उतना हमें वैराग्य होता जाएगा, उतना उतना हमें ज्ञान होता जाएगा। और जब हमें ये ज्ञान हो जाएगा कि संसार में दुख है, संसार में आनंद नहीं है, आनंद तो प्रभु परमपिता परमात्मा जी के नाम में है, साधु संतों की सेवा में है और इस समाज के कल्याण में है, तब हम ये गलत कार्य नहीं करेंगे। कोई दारू पीता है, कोई मांस खाता है, जो मांस खाता है उन जीवों को, उन पशु पक्षियों को जो मार कर खाता है, भून कर खाता है, वो कितने तड़पते हैं, कितना दर्द होता होगा, उनके दर्द की परवाह नहीं है, लेकिन हम खाते हैं। जो दारू पीता है उस परिवार को कितनी परेशानियां होती होंगी, वो कितने जुल्म से, कभी वो बीबी को मारता होगा, कभी अपने बच्चों को मारता होगा और आर्थिक नुकसान भी करता होगा। जो हर रोज पीते हैं वो लड़ाई झगड़ा करते हैं परिवार के दूसरे जनों के साथ, अपने पड़ोसियों के साथ लड़ाई झगड़ा करते हैं और अपने शरीर की तो हानि करते हैं। ऐसों को भी नरक में जाना पड़ता है। और ये नरक जो मांस मिट्टी खाते हैं, शराब पीते हैं, दूसरे की बहन बेटियों की तरफ गलत नज़र से देखते हैं, उन्हें ऐसी नरक नहीं मिलती, घोर नरक में जाना होगा। और इस नरक से बचने के लिए ये काम छोड़ने होंगे और प्रभु परमपिता परमात्मा जी के नाम से जुड़ना होगा। जो नाम आपको प्यारा लगे उस नाम का सुमरण कीजिए। हो सके तो साधु संतों की सेवा कीजिए, साधु संतों के सानिध्य में जाइए, वो आपको सत्संग के द्वारा जो उनका अनुभव है वो बताएंगे आपको कि इस मार्ग को छोड़कर आप इस मार्ग को पकड़ लो, ये मार्ग कल्याण का है और ये मार्ग दुर्गति का है। जब हम कल्याण के मार्ग को पकड़ेंगे तो कल्याण ही हमारा होगा। कल्याण का मार्ग है सत्संग, कल्याण का मार्ग है भगवान का नाम, कल्याण का मार्ग है संसार की सेवा, जीवों की सेवा। और जब हमारे अंदर ये भाव आ जाएंगे कि समाज की सेवा करनी है, समाज को कुछ देना है, देने का भाव उद्धार करने वाला है और लेने का भाव पतन करने वाला है। जब हमारी ये वृत्ति होगी, हम संसार से ये ले लें, ये ले लें, ये ले लें, तो वो हमारी दुर्गति का कारण बनती है। और हमारी प्रगति कब होगी? जब हम संसार के कल्याण के लिए उन जीवों के जो उस मल में फंसे हुए हैं, जिनके मन के अंदर बहुत बड़े बड़े विकार हैं, उन विकारों को धोने का काम साधु संत करते हैं। तो ये साधु संतों की ड्यूटी होती है कि इन जियों सो, इन जियों को इस दलदल से निकाल कर प्रभु परमपिता परमात्मा जी की ओर ले जाएं। लेकिन जिसके मन के ऊपर जितना मैल है वो उतनी वारी तैयार होता है, और जिसका मन निर्मल है, जिसके मन के ऊपर थोड़ा मैल है, वो सहज में प्रभु परमपिता परमात्मा जी के मार्ग की तरफ चलने लग जाता है। ये चोला हमें इसलिए मिला है कि हम परमात्मा जी को पा लें। साधु संत क्या करते हैं, मेडिकलों में डॉक्टर क्या करते हैं और मरीज को ठीक करते हैं। जो मरीज उनके हॉस्पिटल में आता है, उनके, उनको दवाई दे करके, उनको इंजेक्शन दे करके उनको ठीक करते हैं। इसी प्रकार साधु संत उन जीवों को चेताते हैं कि तेरा ये देश नहीं है, तेरा देश तो और है, यहाँ पर तो तेरी परीक्षा होगी। तू कर्म करेगा, जैसे तू कर्म करेगा वैसे तेरे को फल मिलेगा। अगर अच्छे कर्म करेगा तो अच्छा फल मिलेगा, और अगर तू बुरा कर्म करेगा तो बुरा फल मिलेगा। अगर तू अच्छे और बुरे दोनों से ऊपर वाला कर्म करेगा, यानी कि निष्काम भक्ति करेगा, तो तेरे को प्रभु परमपिता परमात्मा जी के चरणों में जगह मिलेगी। अच्छे कर्म करोगे तो स्वर्ग में जाओगे, यानी कि सोने की बेड़ी लगेंगी, और अगर बुरे कर्म करोगे, पाप करोगे तो नरक में जाओगे, लोहे की बेड़ी लगेंगी। बेड़ी बेड़ियां होती हैं। लेकिन निष्काम कर्म करके आप प्रभु परमपिता परमात्मा जी के चरणों में जो स्थान पाओगे उसका आनंद अलग है, मालिक का प्यार अलग है, गुरु का प्यार अलग है। गुरु के बताए और रास्ते पर अगर आप चलोगे तो प्रभु परमपिता परमात्मा जी आपको सहज में मिल जाएंगे। क्योंकि गुरु जो रास्ता बताता है वो सहज और सुलभ रास्ता बताता है, और गुरु की आज्ञा ही ईश्वर भक्ति होती है। गुरु की आज्ञा ईश्वर भक्ति। लेकिन संतों की आज्ञा मानकर कितने चलते हैं? जो संतों की, साधु संतों की, ऋषि मुनियों की आज्ञा मानकर चलता है तो उसके जीवन में आनंद ही आनंद होता है, प्रेम ही प्रेम होता है, उसका कल्याण होना निश्चित है। लेकिन जो अपने मनमाफिक चाल से चलता है, जो उसके मन में वो कर्म करता है, उसको वो मंजिल नहीं मिलती। मनमुखी साधा योग रिजय काया बढ़े रोग।
जो अपनी मनमानी चाल से चलता है उसको चीज़ नहीं मिलती। उसको चीज़ हमारे समाज में ही देख लीजिएगा, जो हमारे बड़े बुढ़ों का, बड़े बुजुर्गों का आदर करके कार्य करता है, उसका वो कार्य सहज में सफल हो जाता है। इसी प्रकार साधु संतों का जो उनकी मान कर कार्य करता है, जो उनके बताए हुए मार्ग पर चलकर कार्य करता है, तो उसका वो कार्य भी सहज में सफल हो जाया करता है। इसलिए साधु संतों की बात मानकर उस दिशा में अपना एक कदम तो बढ़ाइए। दस मिनट, बीस मिनट, आध घंटे, एक घंटे परमात्मा जी का नाम जरूर लीजिए, क्योंकि मानव चोला बार बार नहीं मिलता। ये मानव चोला सबसे श्रेष्ठ चोला है। जय बाबा की।